प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
चार अगस्त शुक्रवार। पहला पाठ लेवी ग्रंथ अध्याय तेईस वचन संख्या एक, चार से ग्यारह, पंद्रह, सोलह, सत्ताईस और चौंतीस से सैंतीस तक। प्रभु ने मूसा से कहा, प्रभु के पुण्य पर्व जिन्हें समारोह के साथ निश्चित समय पर मनाना चाहिए इस प्रकार है। पहले महीने के चौदहवें दिन संध्या समय के आदर में पास्का है और उस महीने के पंद्रहवें दिन प्रभु के आदर में बेखमीर रोटियों का पर्व है। तुम सात दिन बेखमीर रोटियां खाओगे। पहले दिन तुम लोगों के लिए एक धार्मिक समारोह का आयोजन किया जाएगा और तुम किसी प्रकार का काम नहीं करोगे। तुम सात दिन प्रभु को नैवेद्य चढ़ाओगे। सातवें दिन तक धार्मिक समारोह का आयोजन किया जाएगा और तुम किसी प्रकार का काम नहीं करोगे। प्रभु ने मूसा से कहा, इस्राएलियों से यह कहो, जब तुम उस देश में पहुंच जाओगे जिसे मैं तुम्हें देने जा रहा हूं और तुम वहां फसल काटोगे, तो तुम अपनी फसल का पहला पूला पुरोहित के पास ले आओगे। वह विश्राम दिवस के दूसरे दिन उसे प्रभु के सामने प्रस्तुत करेगा, जिससे तुम्हें ईश्वर की कृपा दृष्टि प्राप्त हो जाए। विश्राम दिवस के दूसरे दिन जब तुम चढ़ावे का पूला लाते हो, उस दिन से तुम पूरे सात सप्ताह गिनोगे। सातवें सप्ताह के दूसरे दिन अर्थात पचासवें दिन तुम प्रभु को नए अनाज का नैवेद्य चढ़ाओगे।
सातवें महीने का दसवां दिन प्रायश्चित दिवस है। उस दिन तुम लोगों के लिए धार्मिक समारोह का आयोजन किया जाएगा। तुम उपवास करोगे और प्रभु को नैवेद्य चढ़ाओगे। उसी सातवें महीने के पंद्रहवें दिन प्रभु के आदर में शिविर पर्व प्रारंभ होगा। वह सात दिन तक मनाया जाएगा। उसके प्रथम दिन धार्मिक समारोह का आयोजन किया जाएगा और तुम किसी प्रकार का काम नहीं करोगे। तुम सात दिन प्रभु को नैवेद्य चढ़ाओगे। आठवें दिन तुम लोगों के लिए धार्मिक समारोह का आयोजन किया जाएगा और तुम प्रभु को नैवेद्य चढ़ाओगे। उस दिन समापन समारोह होगा और तुम किसी प्रकार का काम नहीं करोगे। ये प्रभु के पर्व हैं जिनमें धार्मिक समारोह का आयोजन करोगे और प्रत्येक की विधि के अनुसार प्रभु को नैवेद्य, होम, बलिदान और तर्पण चढ़ाओगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय तेरह वाक्य चौवन से अंठावन तक। यीशु अपने नगर आए, जहाँ वे लोगों को उनके सभागृह में शिक्षा देते थे। वे अचंभे में पड़कर कहते थे, इसे ये ज्ञान और ये सामर्थ्य कहाँ से मिला? क्या ये बढ़ई का बेटा नहीं है? क्या मरियम इसकी माँ नहीं? क्या याकूब, यूसुफ, सीमोन और यूदस इसके भाई नहीं? क्या इसकी सब बहनें हमारे बीच नहीं रहती? तो ये सब इसे कहाँ से मिला? पर वे ईसा में विश्वास नहीं कर सके। ईसा ने उनसे कहा, अपने नगर और अपने घर में नबी का आदर नहीं होता। लोगों के अविश्वास के कारण उन्होंने वहाँ बहुत कम चमत्कार दिखाए। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज Catholic कलीसिया एक महान संत का पर्व मनाती है और उस संत का नाम है संत जॉन मेरी वियानी। उनका जन्म 1786 में फ्रांस में हुआ था, एक साधारण परिवार में।
उनकी प्रारंभिक शिक्षा बहुत कमजोर थी। जब वे बड़े हो गए, एक पुरोहित बनना चाहते थे, लेकिन इसलिए कि उनकी प्रारंभिक शिक्षा कमजोर थी, पुरोहिताई की पढ़ाई शिक्षा बहुत कठिन लगी उनको। लेकिन उनकी आध्यात्मिकता, उनकी सरलता और उनके लगन को देखकर उनको प्रमोट किया गया और पुरोहित बनाया गया। पुरोहित बनने के बाद उनको एक ऐसे स्थान में भेजा गया जहां की जनता बहुत ही कुप्रसिद्ध थी। आर्स नामक एक जगह पर भेजा गया सेवा देने के लिए। वहां के मसीही विश्वास में कमजोर थे, अनैतिक जीवन जीते थे, ऊपर से हठधर्मी थे। लोगों ने संत जॉन मैरी वियानी को उसके बारे में पहले ही बता दिया था। बड़ी हिम्मत के साथ वे वहां सेवा देने गए। वहां पहुंचने के बाद उन्होंने घंटों गिरजाघर में प्रभु के सानिध्य में बिताया। उनकी प्रार्थना और उनके प्रेम के द्वारा वहां की जनता का दिल परिवर्तन होता है, हृदय परिवर्तन होता है। वे अपने पापों का एहसास करने लगते हैं और धीरे धीरे पाप स्वीकार के लिए जॉन मैरी वियानी के पास आते हैं। संपूर्ण स्थान को उन्होंने बदल दिया। आज पुरोहितों के लिए, विशेष करके सेवक सेविकाओं के लिए, प्रभु के पास्टर्स के लिए संत जॉन मैरी वियानी एक ज्वलंत आदर्श है। हम अक्सर अपने परिस्थितियों के बारे में बहुत शिकायत करते हैं, पति के बारे में, पत्नी के बारे में, बच्चों के बारे में, माँ-बाप के बारे में, परिस्थितियों के बारे में। संत जॉन मेरी वियानी हमारे लिए एक सुंदर आदर्श हैं कि हम कैसे परिस्थितियों को परिवर्तित कर सकते हैं, कैसे लोगों के मनों को परिवर्तित कर सकते हैं। उनकी मृत्यु सन अठारह सौ उनसठ में हुई। आज संत मैरी वियानी हम सब के लिए एक महान आदर्श हैं, विशेष के लिए पुरोहितों का आदर्श माना जाता है। आज का पहला पाठ लेवी ग्रंथ के अध्याय तेईस से लिया गया था। आज के पाठ में आपने इस्राएलियों के सात मुख्य पर्वों के बारे में, त्योहारों के बारे में सुना। यहूदियों के सात मुख्य पर्व या त्योहार ये कौन-कौन से हैं? सबसे पहले पास्का पर्व, दूसरा है बेखमीर रोटी का पर्व, तीसरा है प्रथम फल का पर्व, चौथा है पेंतेकोस्त का पर्व, पांचवा है तुरही का पर्व, छठवां प्रायश्चित का पर्व और सातवां है शिविर पर्व।
पहला है पास्का पर्व। मिस्र देश में गुलामी में जी रही यहूदी जनता, इसराइली जनता ईश्वर की विशेष कृपा से उस गुलामी से छुड़ाई गई। उसकी स्मृति में वे पास्का पर्व मनाते हैं, जैसा कि ईश्वर ने आदेश दिया था। ईश्वर ने यह भी आदेश दिया था कि ये पहला मास होगा, पहला महीना होगा और पहले महीने के चौदहवें दिन ये पर्व मनाया जाएगा, मुक्ति का पर्व। दूसरा पर्व है बेखमीर रोटी का पर्व। आज के पाठ में आपने सुना, उनको आदेश दिया गया कि वे सात दिन ये पर्व मनाएँगे, सात दिन बेखमीर रोटियाँ खाएँगे और वे सातों दिन विश्राम दिवस की तरह हैं। उन दिनों वे कोई काम नहीं करेंगे, ईश्वर के लिए समर्पित एक सप्ताह। तीसरा पर्व है प्रथम फसल का पर्व। जब फसल काटना शुरू हो जाता है तो पहले फूले लेकर, बालें लेकर वे मंदिर में आते थे और याजकों को चाहते थे अच्छे मौसम के लिए, ईश्वर के संरक्षण के लिए, ईश्वर को धन्यवाद देने के लिए। चौथा पर्व है पेंतेकोस्त का पर्व। जब सारी फसल कट जाती थी तो फसल के अनाज यानी गेहूँ से रोटी बनाई जाती थी और वे रोटियाँ ईश्वर की वेदी पर धन्यवाद स्वरूप चढ़ाया जाता था। ये पेंतेकोस्त का पर्व था। पांचवा पर्व है तुरही का पर्व। ईश्वर के लिए धन्यवाद के रूप में तुरही बजाया जाता था, लोग आनंदित होते थे, तुरही का पर्व। छठवां है प्रायश्चित का पर्व। अपने अपने पापों के लिए और अपने जनता के पापों के लिए प्रायश्चित की बलि चढ़ाने का पर्व। और सातवां पर्व है शिविर पर्व। इस्राएली जनता जब मिस्र देश में से आ रही थी, सीनाई पर्वत पर ईश्वर ने उनको नियमों के दस नियमों की दो पार्टियाँ दी। उन पार्टियों को उन्होंने एक मंजूषे में रखा और वहाँ से जहाँ कहीं भी वे जाते थे उस मंजूषे को लेकर जाते थे और पूरे मरु प्रदेश में वे शिविरों में रहा करते थे। उसकी याद में वे शिविर पर्व मनाते थे। ये सात पर्व आज भी यहूदी लोग बड़ी श्रद्धापूर्वक मनाते हैं। इन पर्वों के द्वारा प्रभु हमें क्या बताना चाहते हैं? प्रभु हमें बताना चाहते हैं कि हमें अपने जीवन में ईश्वर के लिए स्थान देना है, ईश्वर से जुड़ा हुआ जीवन जीना है।
ईश्वर से जुड़ा हुआ जीवन और ईश्वर हमारे जीवन से जुड़ा हुआ ईश्वर। इन पर्वों पर वे मंदिर में जाया करते थे। इसराइलियों का एक ही मंदिर था यरूशलेम में। इस प्रकार वे ईश्वर से जुड़ा जीवन, मंदिर से जुड़ा जीवन जीते थे। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हमारा अस्तित्व हमें ईश्वर से प्राप्त है। हमारे जीवन का मूल स्रोत ईश्वर है। जब तक हम ईश्वर से जुड़े रहेंगे तब तक हम हरे भरे रहेंगे। जब जड़ से कट जाएँगे हम सूखते जाएँगे। इस्राएलियों को ये पर्व देकर ईश्वर यही बताना चाहता था कि धन्यवाद देने के लिए ईश्वर के पास आओ, अपने पापों के लिए प्रायश्चित करने के लिए ईश्वर के पास आओ, पश्चाताप करो और ईश्वर से जुड़ा हुआ जीवन जीवो, मुक्ति का जीवन जियो, उद्धार का जीवन जियो। ये हम सब के लिए भी ईश्वर की ओर से एक महान संदेश है। और आज का सुसमाचार संत मत्ती के सुसमाचार की अध्याय तेरह से लिया गया था। इस अध्याय में हमने ईश्वर के राज्य के बारे में विस्तृत रूप से सुना। अध्याय के अंत में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु अपने नगर आए जहां वे लोगों को उनके सभागृह में शिक्षा देते थे। वे अचंभे में पढ़कर कहते थे, इसे ये ज्ञान और ये सामर्थ्य कहाँ से मिला? क्या ये बढ़ई का बेटा नहीं है? क्या मरियम इसकी माँ नहीं है? क्या ये याकूब, यूसुफ, सिमोन और यूदस इसके भाई नहीं? क्या इसकी बहनें हमारे बीच नहीं रहती? तो ये सब इसे कहाँ से मिला? सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु जहां कहीं भी जाते थे भारी संख्या में लोग उनके चारों ओर इकट्ठे होते थे। बड़े विश्वास और भरोसे के साथ उनके पास आते थे। सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि जहां कहीं भी प्रभु जाते थे भीड़ लगती थी और रोगियों को उनके सामने लाया जाता था। प्रभु यीशु बड़े-बड़े चमत्कार और चिन्ह प्रकट करते थे। लेकिन जब प्रभु यीशु अपने ही नगर नाजरत गए, जहां पर उनका पालन पोषण हुआ था, तीस साल की उम्र तक रहे, वहां के लोगों ने यीशु का तिरस्कार किया। हालांकि जब उन्होंने सुना यीशु को तो उनको लगा कि ये तो ज्ञान की बातें हैं, और ये कार्य जो करते हैं ये सामर्थ्यपूर्ण कार्य हैं, लेकिन इनको ये सब ज्ञान और सामर्थ्य कहाँ से मिला? हम तो इनको जानते हैं, वो तो यहाँ पे पला पोसा है, ये बढ़ई यूसुफ का बेटा है, इसकी माँ का नाम मरियम है, इसके भाई बहन हमारे साथ रहते हैं। भाई बहन का मतलब यहाँ पे है चचेरे ममेरे भाई बहन। यीशु का अपना सगा भाई नहीं था, सगी बहन नहीं थी। तो वे कहते हैं कि हम इसको जानते हैं। नाजरत के लोग यीशु के मानवीय स्रोत को जानते थे, किस मनुष्य का बेटा किस मनुष्य से आया ये जानते थे, लेकिन उनको यीशु के दैविक या ईश्वरीय स्रोत के बारे में ज्ञान नहीं था। यीशु के वचन सुनने के बावजूद, यीशु के कार्य देखने के बावजूद वे समझ नहीं पाए कि आखिर ये बढ़ई का ही बेटा है, ये सब कहाँ से मिला। वे यीशु के अंदर के ईश्वरत्व को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। प्रभु यीशु ने जवाब में कहा, एक नबी का स्वागत अपने ही नगर में नहीं होता है। अंत में मत्ती लिखते हैं, लोगों के अविश्वास के कारण उन्होंने वहां बहुत कम चमत्कार दिखाए। इब्रानियों के पत्र के अध्याय 11 वाक्य 6 में हम पढ़ते हैं, संत पौलुस कहते हैं, विश्वास के अभाव में कोई भी ईश्वर का कृपा पात्र नहीं बन सकता। विश्वास के अभाव में कोई भी ईश्वर का कृपा पात्र नहीं बन सकता। प्रभु ईश्वर हमारे जीवन में चमत्कार और चिन्ह प्रकट करना चाहता है कि प्रभु ईश्वर कभी भी नहीं चाहता है कि हम लोग जिस विपत्ति और परेशानियों में जीते हैं उसमें जिएं, लेकिन ईश्वर चाहता है कि हम विश्वास के द्वारा अपनी आज़ादी प्रकट करें, ईश्वर के लिए अपने जीवन के द्वार को खोलें। नाजरत के लोगों ने विश्वास में ईश्वर के लिए अपने हृदय को नहीं खोला, जिसके कारण प्रभु यीशु वहां पर कोई चिन्ह प्रकट नहीं कर पाए। मेरे प्रिय भाई और बहनों, सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं जहां कहीं भी विश्वास प्रकट हुआ वहां प्रभु का जवाब चमत्कार और चिन्ह प्रकट हुआ। हम नाजरत के लोगों की तरह ना बने, बल्कि विश्वासी बने।
प्रभु ने थॉमस से कहा, अविश्वासी नहीं बल्कि विश्वासी बनो। हम विश्वासी बने और प्रभु की कृपा और अनुग्रह के योग्य बने। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, धन्यवाद देते हैं जीवन के वरदान के लिए, धन्यवाद देते हैं आज के पवित्र वचनों के लिए, संत जॉन मेरी वियानी के आदर्श के लिए। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, हमारे विश्वास को बढ़ाइए, हमें प्रार्थना में गहराई दीजिए, हमें प्रेम की गहराई दीजिए। हे प्रभु यीशु, उन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए आशीष का दिन बने। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।